आखिर आरव ने अपनी लाइफ में व्यान को क्यों किया एक्सेप्ट, कैसे किया एक्सेप्ट, कब किया एक्सेप्ट, जैसे सवाल हर किसी के मन में आ रहे हैं क्योंकि अचानक से आरव क्या प्यार जिस तरीके से व्यान के प्रती उमड़ा है वैसे में हर कोई हैरान है कि आखिर ये कैसे हुआ क्योंकि किसी को अभी तक यही नहीं लग रहा था कि आरव व्यान को एक बार फिर से एकसेप्ट कर लेगा और कथा और व्यान की लव स्टोरी मुकम्मल हो जाएगी वैल तो शली देखते हैं आप सभी का मन पसंद सेरेयल कथान कही के आने वाले एपीसोड में क्या कुछ नया होने वाला है हाला के हम सभी ने पिछली एपिसोड में देखा था कि किस तरीके से रागो के सामने कथा और आरव का जो सचाई रहता है वो सारा आ जाता है क्योंकि फाइनली आरव और कथा ने सारी बाते रागो को बता दी है और जिसके बाद से रागो बेहत अपसेट है और अपसेट होना लाजमी भी है क्योंकि वो कथा से बेंतहा मुहबत करने लगा था और उसके मन में ये उमीदे थी कि कथा भी उससे प्यार करना शुरू कर द तील होने से बचानी की कोशिश करा लेकिन वहां रागो की फैमली है कि वो व्यान और कथा की लव इस्टोरी के बारे में उन्हें भनग तब लगता है जब व्यान है कि वो कथा को पोर्ट करने लगता है लेकिन इस serial का अब लेटेस ट्रैक सामने आ चुका है और इस ट्रैक मे आपको देखने को मिलेगा अल मैं आपको बता दूँ कि व्यान को अपनी लाइफ में क्यों एक्सेप्ट किया दरशल व्यान, रागो और कथा की आपस में बात हो रहे थी और वो सारी बाते जो आरफ है वो सुन लेता है और फिस उसे महसूस होता है कि उसकी गलती की सजा उसकी मा को क्यों मिले क्योंकि कथा ने पूरा रो के बिलख के अपनी सारी फिलिंग घरवालों के सामने रख देती है और वो बता देती है कि फाइनली वो आज भी व्यान से ही उतनी महबबत करती है जितना वो पहले करती थी जिसके वज़र से आरव अपने एको को साइड में रखके अपनी मा की खुश्टी के लिए वो व्यान को अपनी लाइफ में एकसेप्ट कर लेता है और वो सारी चीजे को भूल जाता है जो पीछे हूच की हुई लेकिन अभी सिरियल के आने वाले ट्रैक में आपको ये भी देखने को मिलेगा कि कि इस तरीक के से कथा और व्यान का जो प्यार है वो मुकंबल हो जाता है और एक आरव को हैपी फैमली मिलता है वाले सिरियल पर आप सभी का क्या राय है हमें कमेंट के दिए जरूर को तरिये का फिलाल इस वीडियो में इतना ही ऐसे अपनी फेबेस एक अपडेट जानने के लिए देखते रहे फिल्मे विटो और हमारे चैनल को सिस्क्राइब करना बिल्कुल न भूले और अगर आप ये वीडियो फेसूप पर देख रहे हैं तो वहां भी हमारे चैनल को जरूर फॉलो करें